हेलो दोस्तों जैहिन स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में तो दोस्तों हमारी वंदे भारा ट्रेन के लिए 52 रूटों को सौट लिस्टेट किया गया है और इन्हें 52 रूट में से 25 रूट के बारे में मैंने इस वीडियो में आप से बात कर लिया है और इस वीडियो में हम बाकी बचे रूट के बारे में बात करने वाले है और यह जो वीडियो है वो इस वीडियो का part 2 होने वाला है तो आपसे request है कि आपने अगर अभी तक part 1 को नहीं देखा है तो पहले आप part 1 को देखिए फिर आप इस वीडियो यानि के पार्ट टू को देखिएगा तो सारे रूट के बारे में आप सभी को पता चल पाएगा और फिलाल दोस्तों आगे मैं जो जो रूट आपको बताने वाला हूँ तो अगर इन रूटों में आपका रूट का नाम आता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताइएगा और ये जो सभी रूट्स हैं इन पर वंदे भरटन कब तक आने वाली है इसके बारे में भी मैं आगे बात करने वाला हूँ तो ये वीडियो काफी ज़्यादे इंपोर्टेंट होने वाला है तो इसमें जो सबसे पहला रूट है वो है विसाखा पत्नम से भूबने स्वर वाला और आपको विसाखा पत्नम से भूबने स्वर के लिए भी वंदे भारा ट्रेन बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है इस वंदे भारा ट्रेन में 8 कुछ वाला रायक देखने को मिलेगा और रे ट्रेन सप्ता में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनस होगा अगर बात कर लें विसाका पटनम भूबनेस्वर रूट की दोस्तो बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं दूसरे रूट की तो दूसरा रूट है पूणे से सूरत वाला और पूणे से सूरत के लिए भी आपको वंदे भारा ट्रेन देखने को मिलेगी इस ट्रेन में भी आठ कुछ वाला रैक होगा और ए ट्रेन भी सब्ता में 6 दिन चलेगी बात कर ले पूने सूरत रूट की तो ये जो वंदे भारा ट्रेन है ये वाया कलियान वाला रूट लेगी इसलिए ये जो ट्रेन है वो लगबग 395 किलोमेटर के जो दूरी है उसको यहाँ पर कभर करने वाली है और इस 395 किलोमेटर की दूरी को लगबग 5 गंटे क्यास पस में हमारी ये वंदे भारा ट्रेन कभर कर लेगी दोस्तों यहाँ पर बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं तीसरे रूट की तो तीसरा रूट है पूरी से रायपूर वाला और यह डिमांडेबल रूट है यहाँ पर इंडिया रेलबे ने पूरी रायपूर रूट को भी यहाँ पर सौट लिस्टेट कर दिया है बात कर ले प आपको जो आठ कुछ वाला रैक है वहीं देखने को मिलेगा फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं चौथे रूट की तो चौथा रूट भी इंपोटेंट है और ए ट्रेन हाबड से बोकारो ए स्टील सीटी के बीच में चलने वाली है हाबडा और बोकारो ए स्टील है एक कभर करने वाली है इस ट्रेन में आपको आठ कुछ वाला रैक देखने को मिलेगा और ए ट्रेन भी सब्ता में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं पांचवे रूट की तो पांचवे रूट है टाटा नग की दूरी को एप्रोक्समेटली 7 घंटे और 50 मिनट में हमारी ये वंदे भारा ट्रेन कभर कर देगी और आपको टाटा नगर से वारानसी और वारानसी से टाटा नगर पहुचा देगी फिलाल दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं चट्ठे रूट की तो चट्ठा पर भी लंबे समय से वंदे भारत की जो डिमांड है वो लगतार बनी हुई है और रे रूट भी फाइनली सौट लिस्टेड हो चुका है वंदे भारा ट्रेन के लिए फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं साथवे रूट की तो साथवा रूट है गोरकपूर से गोरकपूर के जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 341 किलोमेटर के आसपास है जिसको जो हमारी वंदे भारा ट्रेन है वो एक प्रॉक्समेटली साड़ी चार से पाच घंटे में कभर कर देगी और आपको गोरकपूर से कानपूर पहुंचा देगी और ए रूट भी आगे और बात करते हैं आठवे रूट की तो आठवा रूट है गोरकपूर से प्रयागराज वाला और इस रूट के बारे में भी मैंने आप से बात किया है बात कर ले डिस्टेंस की तो गोरकपूर से प्रयागराज का जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 352 किलोमेटर ह और ये जो ट्रेन है ये देवरिया भटनी वाला जो रूट है वो यहाँ पर लेने वाली है और इस 352 किलोमेटर के डिस्टेंस को एपरोक्समेटली 5 गंटे से भी कम समय में हमारी ये जो बंदे भरा ट्रेन है ये कभर कर देगी और आपको गोरकपुर से प्रियागराज या और प्रियागराज से गोरकपुर पहुँचा देगी फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं नौवे रूट की तो नौवा रूट है सहारानपूर से प्रियागराज वाला और ये रूट भी पिछले कई महिनों से पेंडिंग पड़ा हुआ है दोब हो चुका है लेकिन इस रूट को अभी वंदे भारा ट्रेन का इंदि जार है फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं दसवे रूट की तो 12 वा रूट है चितर कूट से लखनाव वाला और आपको चितर कूट से लखनाव के लिए भी एक डेडिकेटर वंदे भारा देखने को मिलेगी और ये ट्रेन वाया प्रियाग राज होकर चलने वाली है ऐसे में जो ट्रेन है वो लगबग 366 किलोमेटर की जो दूरी है उसको यहाँ पर कभर करने वाली है और इस दूरी को एप्रोक्समेटली साड़े चार घंटे के आसपस में हमारी ये वन्दे भारा रूट भी फाइनली सोट लिस्टेड हो चुका है सीसी वाली वन्दे भारा ट्रेन के लिए दिल्ली सा लखनव का जो टोटल डिस्टेंस है वो एप्रोक्समेटली 500 किलोमेटर है चाहे ये ट्रेन भाया कानपूर जाती है या फिर वाया मूरादाबाद दोनों रूट में ही लगबग ये ट्रेन 500 किलोमेटर के जो दूरी है उसको यहाँ पर तैय करने माली है और इस 500 किलोमेटर के डिस्टेंस को हमारी जो वन्दे भारा ट्रेन है वो एप्रोक्समेटली 6 घंटे से कम समय में कवर कर देगी और दिल्ली लखनव रूट पर भी वन्दे भारत का जो वन्दे भारा ट्रेन देखने को मिलेगी और ये जो वन्दे भारा ट्रेन होगी वो लगबग 283 किलोमेटर के डिस्टेंस को कवर करने वाली है और इस रूट पर सताबदी भी चलती है लेकिन हमारी जो वन्दे भारा ट्रेन है वो इस 283 किलोमेटर की दूरी को एप्रोक्स अभी कोई भी direct train देखने को नहीं मिलेगी इसलिए इंडेरेल में देहरादून से टनकपूर के बीच में एक directly वंदे भारा train को launch करेगी इससे देहरादून में टूरिजम को और भी ज्यादा बढ़ावा मिलने वाला है साथी टनकपूर के साथ एक अच्छे करेक्टविटी इ देहरादून से काटगुदाम वाला जो रूट है इसका जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 335 किलोमेटर के आसपास है और इस 335 किलोमेटर की दूरी को हमारी जो वंदे भारा train है वो एप्रोक्समेटली 4-5 गंटे में कभर कर देगी इससे देहरादून और काटगुद दोनों जगा पर ही टूरिजम को बढ़ावा मिलने वाला है देहरादून काटगुदाम वंदे भारा train में आपको 8 कोच वाला रैक देखने को मिलेगा और एट्रेन हपते में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं पंदरहवे रूट की तो पंदरहवा रूट है लखनव से देहरादून वाला और इस रूट पर भी वंदे भारा train चलेगी जिसमें 8 कोच लगे होगे और एट्रेन हपते में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा लखनव से देहरादून की 535 कि दूरी हमार पंदरहवा रूट है लखनव से वारानसी वाला और एट्रेन भाया अयोध्या और परियागरा चलने वाली है ऐसे में दोस्तों उतर परदेश के बड़े धार्मिक नगरी में आने वाले जितने भी यात्री है या सरधालू है उनको काफी जदा आसानी मिलने वाला इस जल्दी ही वंदे भरा ट्रेन इंडेया रैयल बे देने वाली है फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं 17 हुए रूट की तो 17 हुआ रूट है राची से वारानसी वाला और यहां पर इंडेया रेल्बे ने राची वारानसी रूट को भी Shortlisted किया है C.C. वंदे भरा ट् वो लगबग 571 किलोमेटर के आसपस है और इस 571 किलोमेटर के डिस्टेंस को हमारी जो वंदे भरा ट्रेन है वो एप्रोक्समेटली 8 घंटे के आसपस में कभर कर देगी और आपको राची से वारानसी या फिर वारानसी से राची पहुचा देगी इस ट्रेन में आपको इस रूट को इंडियन रेलबे ने सोट लिस्टेट किया है राची देवगर रूट की बात कर लें तो इस रूट का जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 329 किलोमेटर के आसपस है जिस पर हमारी वंदे भरा ट्रेन चलने वाली है और इस दूरी को चार घंटे से भी कम सम रूट देने वाली है फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं 19 वे रूट की तो 19 वा रूट है पटना से देवगर वाला और पटना देवगर रूट को भी इंडियन रेलबे ने सोट लिस्टेट किया है और इस रूट पर चलने वाली जो वंदे भरा ट्रेन है इसमें आठ कुछ लगे होंगे और रेट्रेन सप्ता में छी दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा पटना देवगर रूट की बात कर लें तो इस रूट का जो टोटल लिस्टेंस है वो लगबगग दोसो 27 किलो मिटर के आसपास है हाला कि ये डिस्टेंस बहुत ही ज लिस्टेड हो चुका है वंदे भरा ट्रेन के लिए इस रूट की बात कर ले तो इस रूट का जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 395 किलो मेटर के आसपास है और इस 395 किलो मेटर के डिस्टेंस को हमारी जो वंदे भरा ट्रेन है वो एप्रॉक्समेटली 5 गंटे में कभ पर कर देगी नई दिल्ली से टनकपूर के बीज में चलने माली वंदे भरा ट्रेन में आपको आठ कोच वाला रायक देखने को मिलेगा और रे ट्रेन सब्ता में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं 21 रूट की तो एप्रॉक्समेटली 300 किलोमेटर के आसपास है और इस 300 किलोमेटर के डिस्टेंस को हमारी जो वंदे भरा ट्रेन है वो लगबग 4 घंटे के आसपास में कभर कर देगी और आपको बिहार की राध्धानी पटना पहुचा देगी और गोरकपुर से लखनव के लिए और गोरक अच्छी दिन चलेगी बागी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं 22 वे रूट की तो 22 वा रूट है जम्मू से सिरी नगर वाला और इस पर जो हमारी वंदे भरा ट्रेन है वो चिनाब बिरिज इनोगरेशन के बाद चलने माली है और जम्मू से सिधे ही वंदे भारत की connectivity सिरी नगर के लिए इंडिये रेल बे प्रवाइड करा देगी तब यात्रियों को काफी ज्यादा आसानी होने वाला है सिरी नगर पहुचने में और जो टूरिस्ट की संखिया है वो सिरी नगर में काफी ज्यादा बढ़ने माली है दोस तो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा खास जर्णी होने वाला है सभी यात्रियों के लिए और इस पूरे यात्रा को आप एक रोमांचक यात्रा के तरज पर इंजुआए करने वाले हैं और दोस्तो जम्मू सिरीनगर रूट को भी इंडिया रेलवे ने सोट लिष्टेट कर दिया है फिलाल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं 23 रूट की तो 23 रूट है अमरिटसर से नई दिली वाला अमरिटसर से नई दिली जो रूट है ये भी बहुत पहले ही सोट लिष्टे को हमारी जो वंदे भारा ट्रेन है वो लगबग 5-5 गंटे में कभर कर देगी और आपको अमरिसर से दिल्ली या फिर दिल्ली से अमरिसर आसानी से पहुचा देगी इस ट्रेन में आपको शुरुवात में आठ कौछ वाला रैक देखने को मिल सकता है और रे ट्रेन भी सपता म बागी एक दिन इस कमेंटेन्स होगा तो दोस्तो ए थे हमारी चेयर कार वाली वंदे भारा ट्रेन के लिए टोटल 48 लिस्टेड रूट जिसके बारे में मैंने आप सभी को बता दिया फिलाल दोस्तो ए जो लिस्ट है इसमें 5 और रूटों का नाम है जिसको मैं किसी और वी बाटन से रिलेटेड आगे कोई भी नए अपडेट आता है तो आपको सबसे पहले बताने की कोशिस करूंगा और आपने यहां तक इस वीडियो को देख लिया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा बागी मैं में मिलता हूँ अपते के लिए जय हिंज जय भारत